अभी गुमनाम हूँ तो फासला बना रहे हो कल मशूर हो जाओंगा तो कोई रिष्टा मत निकाल लेना कहते हैं कि जिन्दिगी का आखरी ठिकाना इश्वर का घर है कुछ अच्छा कर ले मुसाफिर किसी के घर खाली हाथ में जाते हैं जब अवसर आए तो तयार रहो क्योंकि जब अवसर और तयारी दोनों मिलते हैं उसे ही भाग ही कहा जाता है संभलों की सीमा जानने का एक ही तरीका है असंभलों से भी आगे निकल जाना खुद में जाकने के लिए जिगर चाहिए दूसरों की शिनाक्त करने में तो हर शक्स माहिर है बाते जोकों के साथ हवा में जल्द ही फेल जाती है जबा संभल के बोलना दोस्तों लोटती है तो रूप बदल कराती है अगर आपने हिम्मत है अपनी गलतियां सुईकारनी की सुएम से लड़े बाहरी दुश्मनों से क्या लगना जो स्वयम पर विजय प्राप्त कर लेता है उसे आनंद की प्राप्ती होती है जीत किस के लिए और हार किस के लिए जिन्दगी भर ये तकरार किस के लिए जो भी आया है वो चाहेगा एक दिन फिर ये इतना एहंकार किसके लिए है नदी का पानी मीठा होता है क्योंकि वो देती रहती और सागर का पानी खारा होता है क्योंकि वो लेता रहता है जिंदिगी भी इसी तरह है देते रहोगे तो मीठे लगेंगे और ये दिल लेते रहोगे तो खाले बन जाओगे मनुशी के दो रूप है एक वो जो घने अंधिकार में भी जाता रहता है और दूसरा वो जो प्रकाश में भी सोता रहता है तुम हार जाओ इसकी मुझे चिंता नहीं लेकिन हार कर बैठ जाओ इसके मुझे चंता है मौण से जो कहा जा सकता है वो शब्दों से नहीं और जो दिल से दिया जा सकता है वो हातों से नहीं दिल खोल कर इन लवहों को जीलो यारो जिंद्धगी अपना हितिहास फिर नहीं दोराएगी खुश नसीब है वो जिसने अपने आज का समझदारी से इस्तिमाल किया क्योंकि कल कभी आता नहीं और आज कभी जाता नहीं वो विक्ति गरीब नहीं जिसके पास थोड़ा पहुती है गरीब तो वो है जो ज्यादा के लिए मर रहा है अरे लोग बदल जाते हैं लेकिन अपनों को बताना भूल जाते हैं अरे क्यों हर शक्स की गलतिया गिनते हो इस जहां में आथ भी बसते हैं भगवान नहीं दिल में लगियो आग तो शेयर कीजिए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं साइनिंग ओफ M.D.Modulation